फ्रेंड्स, मेरा नाम कौशल तिवारी KiteLovers से एक बार फिर आपके सामने आया हूँ। और पिछले वीडियोस में मैंने देखा बहुत सारे कमेंट्स आए, बहुत सारा लोगों का प्यार आया, बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आए जिन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि मुझे क्या करना चाहिए। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था, पेज दिखाने की कोशिश करी, पर चूँकि मेरे पास मोबाइल कैमरा है, इसके, इसकी फ्रिक्वेंसी इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि वो उन्हें कैप्चर किया जा सके। तो बहुत से लोगों ने मुझे ये कमेंट्स किया कि आप जब रियल पेज नहीं दिखा पा रहे हैं तो फिर इसका क्या फ़ायदा है, हम ट्रिक कैसे सीखेंगे। तो आज मैं कुछ आपको इस वीडियो में आगे क्लिप्स भी दिखाऊंगा जो मैंने कल रिकॉर्ड करी हैं अपने पेज की, शायद उसमें आपको कुछ दिख सके। और दूसरा मैंने कुछ और ट्रिक्स जो आपको लाइव यहाँ पे मैं दिखाऊंगा, थोड़ा सा बताऊंगा कि कैसे हम दूसरे की पतंग को काट सकते हैं, क्या ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आज का टॉपिक है कि हम क्या ट्रिक यूज़ करें कि हम दूसरे की पतंग को अच्छे से काट पाएँ। लाइव होता है, उसमें चांस नहीं होता है कि आप कोई भी रीटेक ले सकें या कोई भी रिस्क ऐसा ले सकें, क्योंकि आपका दांव, आपका पेज जो भी है वो लाइव होता है, इसमें गलती की कोई भी गुंजाइश नहीं होती है। गलती अगर करी तो पतंग आपकी कटनी ही कटनी है। तो इसमें क्या होता है, कोई ट्रिक क्या यूज़ किया जाता है जिससे आप दूसरे की पतंग काट सकते हैं। और इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं फिर से एक बार अपने व्यूअर्स का, अपने सब्सक्राइबर का बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इतना प्यार उन्होंने मुझे दिया कि मेरे वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और साथ में अपने अच्छे अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं और बहुत सारा प्यार दे रहे हैं। ऐसे ही आपका प्यार मुझे मिलता रहे और मैं अच्छे अच्छे वीडियोस आपके सामने लेके आता रहूँगा। तो चलिए आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। आज मैं ये कुछ मैंने पतंगे आपको दिखाने की कोशिश करी है। छोटी छोटी पतंगे हैं, आप देख सकते हैं, ये छोटी छोटी पतंगे हैं। इनके पेच आपको ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे आप इनसे पतंग को, दूसरी पतंग को काट सकते हैं। इनके पेच दिखाऊंगा और इस वीडियो में आपको ये भी दिखाऊंगा लाइव कि आप कैसे पतंग दूसरे की काट सकते हैं। तो चलिए आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आप देख पा रहे हैं ये दो पतंगे हैं जो अलग-अलग लोग उड़ा रहे हैं और इनके माध्यम से मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे ट्रिक यूज़ करी जाए कि दूसरे की पतंग को हम काट सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये ऑरेंज पतंग है और एक ही ग्रीन पतंग है, दोनों पतंगें खड़ी हैं। और ऑरेंज पतंग आप अपनी मान लो, ग्रीन पतंग आप दूसरे की मान लो। तो हमेशा याद रखिएगा जब भी आपको पेज लड़ाने हैं तो अगर लंबे पेज आप लड़ा रहे हैं तो Manja आपको बहुत ज़्यादा बांधना है कि आप अपनी पतंग दूसरे की पतंग से कम से कम 100 मीटर आगे रख पाएँ और दूसरे की पतंग आपसे पीछे रह पाए। तो आप ध्यान दीजिएगा, जैसे कि ये पतंगें ये घूम रही हैं और अगर आप शौकीन हैं नीचे से पेज लड़ाने के तो उसको ऊपर से आने दें और आप नीचे को घुसें। जैसे आप नीचे को घुसेंगे और वो पतंग ऊपर से लेके आएगा तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा अंदर भर के जैसे ही वो पतंग नीचे को ऐसे करके दबाएगा, आपको भी ऐसे घुमा के उल्टा बाहर को खींच मारनी है। ऐसे करके खींच मारनी है और खींच मारते मारते आपको अपना हाथ रोकना नहीं है, तो आप उसकी पतंग को काट पाएंगे। और जैसा कि आप अगर ऊपर से पेच लड़ाना चाहते हैं तो ऊपर से आप अपनी पतंग को ऐसे करके लेके जाएंगे और वो नीचे से दूसरा अपनी पतंग को लेके आएगा, तो आपको अपना चक्कर ऐसे करके घुमाना है और पतंग को ऐसे करके घुमाना है और पतंग को ऐसे करके नीचे को मारना है और हल्के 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 ऐसे करके उसको हिलाना है, ठीक है। वो भी ऐसे करके करेगा तो आप उसकी पतंग को आराम से काट सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस ट्रिक के माध्यम से आप देख सकते हैं, इस ट्रिक के माध्यम से आप दूसरे के पतंग को काट सकते हैं। यही ट्रिक मैं अभी आपको एक पेज पे दिखाता हूँ जिसके माध्यम से आप शायद थोड़ा सा समझ पाएँ। आप देख सकते हैं आज मौसम बहुत अच्छा है और आसमान में कितनी सारी पतंगें उड़ रही हैं, सब पेज लड़ रहे हैं, आप देखिए। और वो मेरी पतंग है, आप देख सकते हैं वो वाली मेरी पतंग है, वो वो पतंग उड़ रही है। और, और देखिए पेज लड़ने वाला है। और ये काटा, एक काटा, क्या शानदार पेज काटा है, आप देख सकते हैं। आज बहुत पतंग उड़ रही हैं, सब पतंगे ही पतंगे उड़ रही हैं आज तो। अच्छे पेज लड़ रहे हैं आज। मैंने अभी देखा कि लाइव पेज कैसे लड़ रहे हैं और उसमें मैंने पतंग काटी थी और शानदार नीचे से घुस के मैंने जो है ऐसे करके खींच मार दी और उसकी पतंग कट गई। तो ये था लाइव। लाइव में कोई भी गुंजाइश नहीं होती है। और मैंने जैसा कि आपको पैसे पिछले दिखाया था कि वो छोटी-छोटी पतंगों से कैसे मैं आपको ट्रिक बता सकता हूँ, तो मैं फिर से उसी पे आपको ले चलता हूँ, उन पतंगों पे, और आगे जो है पेज कैसे काटते हैं एक पेपर पे आपको दिखाने की मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है। अब ये मैं आपको दिखा रहा था कि इन इन पतंगों के माध्यम से आप कैसे किसी की पतंग को काट सकते हैं आराम से। जैसा कि आपने अभी देखा कि आप नीचे से पेच कैसे लड़ाएंगे, आप ऊपर से कैसे लड़ाएंगे, और अपनी पतंग को अधिकतर जो है वो थोड़ा सा लंबा करके रखें, उससे आगे निकाल के रखें, ताकि आपको खींच मारने में या ढील मारने में आपकी पतंग में थोड़ा सा वजन आए।
और बड़ी पतंग बढ़ाइए, थोड़ा मंझा ज़्यादा बांधिए ताकि आपकी सद्दी से ना कटे और आप आराम से उसे काट पाएँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर आप ये देखिए, ये आपकी पतंग उड़ रही है और ये ऊपर खड़ी हुई है, ठीक है। आप अगर ऊपर से पेच लड़ाना चाहते हैं तो आप दूसरे की पतंग के ऊपर से ऐसे करके लेके आएँ और कन्ने ऐसे बांधें कि जब आप ऐसे करके करेंगे तो आपकी पतंग की डोरी ऊपर को ऐसे करके चली जाएगी। और फिर उस जब आप नीचे कर नीचे बिल्कुल डुबो के जब ऊपर लेके आएंगे, ऐसे करके ऊपर लाएंगे, तो आपकी पतंग की डोरी जो है वो ऐसे करके लटक जाएगी, ऐसे करके लटक जाएगी, ऐसे करके। तो आप इसको ऐसे ऐसे हल्के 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 करके जो है ऊपर को करें तो जहां आपको डोरी लगेगी उस पतंग की, तो हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि उसकी पतंग कट जाए, क्योंकि पतंगबाजी एक लाइव इवेंट है और इसमें ट्रिक का यूज़ होता है। तो जिसके पास जितनी अच्छी ट्रिक होगी और मंझा अच्छा होगा वो दूसरे की पतंग को काट सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप शायद ट्रिक को यूज़ करेंगे। अगर आप लंबे पतंगबाज हैं और गली मोहल्लों में जो छतों पे उड़ाए जाते हैं, यहाँ पे भी इन ट्रिक्स को यूज़ करा जा सकता है। मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ कि अगर आप कोई पतंग खींच से लड़ा रहे हैं तो आप अंदर भर के बाहर को पतंग बाहर अंदर अंदर ले आके बाहर को पतंग खींचेंगे तो आप अपनी खींच मत रुकिएगा, मंजा भरपूर बांधिएगा, अपनी पतंग को लंबी रखिएगा। बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझे कमेंट्स करके पूछा था कि ट्रिक क्या यूज़ करी जाए कि हम पतंग को काट सकें। तो I hope ये ट्रिक आपको काम आएगी और आप इस ट्रिक के माध्यम से दूसरे की पतंग को काट पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि कुछ आपको समझ में आया होगा। और बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि वाई के सी का मांझा मुझे कैसे मिलेगा। मैंने बहुत सारे लोगों को लिंक भी दिया, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया, लेकिन मैं बताऊं इसी बीच मैंने भी उनसे बातचीत करी और मुझे भी वो मंजा प्रोवाइड नहीं हो पा रहा है। और वो ये कह रहे हैं कि किसी का ऑर्डर बड़ा लगा हुआ है और अगले दो महीने तक मौसम और ऑर्डर के चलते मैं अगले दो महीने तक किसी को मंजा नहीं दे पाऊँगा। हाँ, किसी ने उनसे मंजा लेके रीसेल कर रहा है, कोई स्टॉक में रखे हुआ है, तो वहाँ से उसको हो सकता है प्रोवाइड हो जाए, ठीक है। और जैसा भी जो भी अपडेट होगा वाई के सी के मांझे की मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। और, और भी अच्छे अच्छे कारीगर हैं बरेली में जिनके मंजे को आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा अच्छा मांझा बरेली बनता है। बरेली का मांझा बहुत फेमस है। बरेली का मांझा और पतंग तो देश और विदेशों में भी जाते हैं और यहाँ के कारीगरों का भी अच्छा नाम है। तो गाइज़ बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, आप लोग मेरा वीडियो लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और मुझे इतना सारा प्यार दे रहे हैं।
तो अगर मेरे इस वीडियो को आप पसंद करें, लाइक करें, तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि इस वीडियो में आपको कैसा लगा, कोई ट्रिक आपको समझ में आई नहीं आई। मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगा। तो फिर मुलाकात होती है अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। तब तक की बाय बाय।